Welcome to our channel Civil Inside. तो हम कर रहे थे design of strap beam footing. तो ये पार्ट टू है जो कि पार्ट वन का कंटिन्यूएशन में, और पार्ट वन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो पहले पार्ट वन देखना फिर पार्ट टू पर आना। तो देखो अब हमारा स्टेप सिक्स आता है Design of Strap Beam. ठीक है, अब जो कि हमारा Strap Beam था, देखो हमने फुटिंग का तो सारा डिजाइन कर लिया था अपने पार्ट वन में, तो हमने फुटिंग का सारा डिजाइन कर लिया था। अब हमारा रहता है जो हमने बीम डाला हुआ है ना, जो कि हमारा Strap Beam है, वो चीज। तो देखो अब कहते हैं अपवर्ड प्रेशर और load per metre length of the Strap Beam is equal to P into B. तो देखो ये कैसे हो, देखो अपवर्ड प्रेशर कह रहे हैं, अपवर्ड प्रेशर मतलब कि देखो Strap Beam पर कितना बढ़ रहा है, पर मीटर लेंथ पर कितना आ रहा है। देखो अगर हम फुटिंग्स के नीचे से देखें तो सॉइल की पड़ रहा है ना, यहाँ पे सॉइल का, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, ठीक है, यहाँ पे इसके नीचे कुछ भी नहीं है तो सॉइल का पड़ रहा है। अब देखो अगर आप सॉइल का जो भी वेट है सारा ऊपर को आ रहा है, जो कि अपवर्ड प्रेशर लगा रहा है, इंटू में अगर आप 2.5 करोगे तभी आपका इस पूरी फुटिंग पर आएगा, और तभी उससे आप पर किलोमीटर सॉरी पर मीटर आपका हमारा पूरा पता चलता रहेगा अपवर्ड प्रेशर कितना पड़ रहा है Strap Beam पर। तो वही हमने करा, देखो P into B equal to one three four point six, ये हमने निकाला था अपना फर्स्ट पार्ट में, इंटू टू पॉइंट फाइव, ठीक है, टू पॉइंट फाइव हमारे यहाँ पे पूरी ब्रेथ होगी, हमारी विड्थ होगी सॉरी पूरी हमारी इसकी फुटिंग की, ठीक है। तो टू पॉइंट फाइव हमने मल्टीप्लाई करा तो three three six point five kilometre per metre, मतलब कि हर एक मीटर पर Strap Beam पे हमारी कितनी यहाँ पे लग रही है अपवर्ड प्रेशर सॉइल की वजह से three three six point five kilometre per metre, ठीक है, अपवर्ड है। तो अब देखो अब load on the columns भी प्रोड्यूस डाउनवर्ड प्रेशर, तो जो हमारे कॉलम्स थे ना, अब इनकी वजह से डाउनवर्ड प्रेशर आएगा। देखो अब इसमें ना दो चीजें होती है, देखो कैसे कैसे दो चीजें, ये जो हमारा downward pressure at column C one निकाल रहे हो, downward pressure at column C two निकाल रहे हो ना, ये हम क्या कर रहे हैं सिंपली यूडीएल बना रहे हैं, ठीक है, हमें यूडीएल कर रहे हैं, पॉइंट लो, पॉइंट लोड जो हमारा होता है उसे हम यूडीएल में कन्वर्ट कर रहे हैं। लेकिन मैं कहूंगा कि आप पॉइंट लोड को पॉइंट लोड में रहने दो, यूडीएल मत करो, बस इस पे एक अजम्पशन लेके चलना। वो क्या अभी मैं बताता हूँ। देखो अगर आप यूडीएल में करना चाहते हो तो कैसे होगा, देखो 560 डिवाइडेड बाय 0.25, मतलब कि 560 पूरा लोड लग रहा है और कितने डिस्टेंस पे लग रहा है 0.25 मीटर्स पे लग रहा है, तो आपका कितना हो जाएगा टोटल 2240 किलोमीटर पर मीटर। तो ये मैंने यहाँ पे शो भी करा हुआ है, ये देखो हम पढ़ेंगे पूरे डायग्राम सारे। देखो मैंने शो करा हुआ है यूडीएल हमारे यहाँ पे पूरा कितना लग रहा है 2240 किलोमीटर पर मीटर। ऐसे हमारा कॉलम सी टू पर लग जाएगा 2421 किलोमीटर पर मीटर, ठीक है, उसको डिवाइड बाय 380 कर देंगे, जो हमारा लोड लगा था 920, तो डिवाइड बाय 0.38 कर देंगे, ठीक है। अब ये कहता है कि पॉइंट लोड को यूडीएल में कर दिया, लेकिन मैं कहता हूँ कि आप पॉइंट लोड में ही रखो, ठीक है, लेकिन पॉइंट लोड कहाँ पे लेके चलो, आप लेके चलो सेंटर में लेके चलो, ठीक है, आपका यहाँ पे सेंटर पे होना चाहिए। मतलब अगर आप ये देखो ये 250 है तो 250 का हाफ पे हमारा पॉइंट लोड होना चाहिए, यहाँ पे 380 पे पॉइंट लोड होना चाहिए, ठीक है। ये आप एग्जम्पशन लेके चलो, आपको बहुत ईजी हो जाएगा। अगर आप यूडीएल में लेके चलोगे ना तो आपको बहुत खोज पोच हो जाएगा, क्योंकि आगे आपको शियर फोर्स भी निकालनी है और बेंडिंग मोमेंट भी निकालना है, तो उसके लिए आपको बहुत मुश्किल हो जाए। तो मैं तो आपको यही बोलूंगा कि 250 पे ऐसे जो ये सेंटर लाइन है ना, बस यहाँ पे पॉइंट लोड लगेगा कितना 560 का कॉलम सी वन पर जो उसका लोड है, और यहाँ पे क्या लगेगा हमारा 920 किलो न्यूटन, ठीक है। बस आप ये अजम्पशन लेके चलना कि हमारा ये सेंटर पर है, ठीक है, और कुछ मत लेना। आप यूडीएल में भी घुसोगे ना तो बहुत आपका मुश्किल हो जाएगा। तो अब देखते हैं आगे क्या होगा हमारा। तो देखो अब आता है shear force and bending moment diagram, ठीक है। आपने पढ़ा हुआ ना S F D and B M D, ठीक है, सो में आपने पढ़ा होगा। तो अब उसका यहाँ पे रोल आएगा। देखो अब आपने कहा कि शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट निकालना। देखो शियर फोर्स हमें कहाँ कहाँ निकालने हैं, पहले मैं पॉइंट्स बताता हूँ। देखो एक ये वाला पॉइंट हो जाएगा, एक ये वाला पॉइंट, वैसे हम ये वाले पॉइंट्स लेते नहीं, फिर भी मैं आपको एक बार बताऊंगा, ठीक है। तो ये एक बार ये ऐसे एक दो, एक ये वाला पॉइंट आ जाएगा, एक ये वाला पॉइंट, एक ये वाला पॉइंट और एक ये वाला पॉइंट, देख, ठीक है। ये हमारा लेफ्ट फेस हो जाएगा, ये हमारा राइट फेस, ये भी हमारे कॉलम का लेफ्ट फेस और ये राइट फेस, ठीक है, कॉलम का, ठीक है। अब देखो लेफ्ट फेस तो हम कहते हैं जीरो ही है, ठीक है, यहाँ पे हम कहेंगे जीरो ही होती है, वो तो आपको पता ही है। Shear force at the left face of column C one, अगर हम यहाँ पे खड़े हैं तो यहाँ पे आपका जीरो होगा ना, डिस्टेंस आपका जीरो हो जाएगा, कुछ भी नहीं लग रहा है तो यहाँ पे जीरो होगा, ठीक है। तो इसलिए हम कहते हैं कि एंड्स पे हम कुछ नहीं ले रहे, आपको कौन से कौन से पॉइंट्स हो गए, right face of C one, ठीक है, ये वाला पॉइंट हो जाएगा, एक ये, ये इसको हम पॉइंट कह देते हैं, ई कह देते हैं, इसको हम एफ कह देते हैं, ठीक है, इसको ये हम ये पॉइंट्स कह देते हैं, ठीक है। ये आपका ऐसे निकालना है, ठीक है। अब देखते हैं अब कैसे होगा। देखो shear force left face of column C one तो आपको जीरो आ गया, ठीक है। अब देखो आपको पता है इसमें कि आपको शियर फोर्स का फंडा पता है, ठीक है। मैंने कहा था कि आप ये पॉइंट लोड ले लो, ठीक है। मैं कह रहा हूँ यहाँ पे पॉइंट लोड लगा होगा आपका 560 का, ये आपका 560 किलो न्यूटन है, और यहाँ पे आपको पॉइंट लोड लगा होगा 920 किलो न्यूटन का, ठीक है। थोड़ा ईजी हो जाएगा आपको समझाना मुझे। देखो shear force at the right face of column C one, तो right face of column C one पर खड़े हैं, ठीक है। ये पूरा एक कॉलम है, 250 का मैंने दिखा दिया ना आपको, ये तो पूरा कॉलम है, हम राइट फेस पे खड़े हैं। तो देखो राइट फेस पे आपको पता है, अब आपको ये थंब रूल तो आपको पता ही होंगे ना, ठीक है, कि एंटी क्लॉकवाइज, जब जब हम एंटी क्लॉकवाइज लेते हैं तो एंटी क्लॉकवाइज हमारा पॉजिटिव हो जाता है, ठीक है, और जब हमारा क्लॉकवाइज होता है तो क्लॉकवाइज के लिए हमारे यहाँ पे क्या होता है, नेगेटिव हो जाता है, ठीक है। अगर हम एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे तो पॉजिटिव लेंगे, क्लॉकवाइज चलेंगे तो नेगेटिव लेंगे, ठीक है। और शियर फोर्स में क्या होता है, जब जब आपकी वैल्यू पॉजिटिव आएगी ना तो आपको क्या करना है, डाउनवर्ड को बनाना अपना एसएफडी, और जब आपकी नेगेटिव वैल्यू आएगी तो आपको अपवर्ड में बनाना अपना एसएफडी, ठीक है, शियर फोर्स डायग्राम। देखो अब क्या था, shear force right face of column C one, अब सी वन पे खड़े, ठीक है, लेफ्ट टू राइट मूव कर रहा, हमेशा याद रखना, यहाँ पे मैं फिर से लिखता हूँ लेफ्ट टू राइट, ठीक है, लेफ्ट टू राइट हम मूव करेंगे इसमें। तो देखो ये दो तीन चीजें ही हैं जो ना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आप इनको नहीं फॉलो करते तो आपको सारा गलत हो जाए। और इसमें ना ही कोई वो है कि कोई आप वर्किंग स्ट्रेस मेथड से कर रहे हो या फिर लिमिट स्टेट मेथड से कर रहे हो, ठीक है, ये सारी चीजें एक में आएंगी, ठीक है। अगर आपको ये आता है ना, ये एक तरह की क्या कहते हैं हम, बिल्डिंग की नींव होती है हमारी फुटिंग, और Strap Beam Footing की हमारी नींव होती है Strap Beam, ठीक है। तो Strap Beam आपको आना चाहिए। तो देखो अब right face of column C one पर हम जब खड़े हैं तो देखो अगर आप लेफ्ट टू राइट चल रहे हो, लेफ्ट टू राइट चल रहे हो तो एक तो आपका पॉइंट लोड लगा। देखो शियर फोर्स में आपको पता है पॉइंट लोड का सिंपल डब्ल्यू होता है, ठीक है, और जब आपको पता है यूडीएल जब हमारा होता है तो डब्ल्यू एल हो जाएगा, ठीक है। तो देखो अब हम आ गए पॉइंट लोड पे 560, तो यहाँ पे आपको डिस्टेंस मैटर नहीं करता, कुछ भी हो, तो हम यहाँ पे खड़े लेफ्ट टू राइट चल रहे हैं।
लेफ्ट टू राइट चल रहा था देखो 560 और ये देखो 560 ऐसे को लग रहा है डाउनवर्ड लग रहा है। तो अगर हम ऐसे खड़े हैं, ठीक है, अगर आपको ऐसे दिखाऊं मैं तो लोड आपका ऊपर से लग रहा है, तो ऊपर से ऐसे को जाएगा, ठीक है। तो मतलब ये आपका क्या हो जाएगा, ये एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगा, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज हो जाएगा, ऐसे घूमेगा ना, ये ऐसे घूमेगा पूरा इस पॉइंट पे खड़े हो गए, तो ये आपका क्या हो जाएगा, पॉजिटिव में आ गया, तो प्लस फाइव सिक्सटी, ठीक है। अब देखो हम यहाँ पे खड़े हैं, देखो अब लेफ्ट टू राइट लेना है, लेफ्ट टू राइट आपका ये तो लग रहा है ना पूरा अपवर्ड प्रेशर जो कि सॉइल की वजह से लग रहा है three three six point five kilometre per metre, ठीक है। अब ये ऊपर को लग रहा है, तो ऊपर को लगेगा तो कुछ इस तरह ऐसे घूमेगा, तो मतलब ये क्लॉकवाइज हो जाएगा, ठीक है। क्लॉकवाइज हमारा क्या हो गया, नेगेटिव। अब नेगेटिव, अब मैंने कहा था डब्ल्यू एल रहेगा, तो डब्ल्यू आपका क्या हो गया पूरा three three six point five और एल आपका ये पूरा हो जाएगा, क्योंकि हम राइट फेस पे खड़े हैं, राइट फेस पे खड़े हैं तो मतलब ये पूरा हो जाएगा। तो हमारे यहाँ पे 250 है, तो इसको मीटर्स में करेंगे तो 0.25 हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे आपकी पूरी वैल्यू आ जाएगी पॉजिटिव, पॉजिटिव आ गई four seven five point nine kilo newton, ठीक है। अगर आपकी ये चीज आ गई पॉजिटिव, मैंने कहा था पॉजिटिव डाउनवर्ड जाएगा, तो देखो राइट फेस पे हम खड़े हैं तो पॉजिटिव हमारी डाउनवर्ड, ठीक है, डाउनवर्ड को हमारी यहाँ पे चलेगी, ठीक है। तो ये ऐसे नीचे आ गया हमारा, ये एस एफ डी बन रहा है, ठीक है, ये हमारा एस एफ डी है, ये हमारा बेंडिंग मोमेंट डायग्राम है, और ये आपका सिंपल जो है आपको समझाने के लिए, ठीक है, ये सारा। अब देखो shear force at section through edge E, और हमारा एज ई कहाँ पे है, देखो एज ई आपका यहाँ पे है, मतलब कि अगर मैं आपको दिखाऊं दूसरे डायग्राम में, हम फुटिंग के पूरे स्टार्टिंग पर आ गए, यहाँ पे आ गए, ठीक है, यहाँ पे पूरे हम इस पॉइंट पर आ गए, यहाँ पे हमारी फुटिंग लग भी रही है नहीं भी लग रही, ठीक है, पूरे कनेक्शन पे आ गए, ठीक है, ई पे आ गए हम, तो सेक्शन थ्रू एज ई। अब देखो एज ई पे आपको कैसे निकलेगा, देखो शियर फोर्स निकालना है, मैंने कहा था लेफ्ट टू राइट मूव करना है, लेफ्ट टू राइट, ठीक है, थोड़ी शीट में इधर कर देता हूँ ताकि आपको और अच्छे से पता चले। देखो लेफ्ट टू राइट हम मूव करना है, तो देखो लेफ्ट टू राइट मूव कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या आएगा, देखो यहाँ पे हम खड़े हैं तो 560 तो आपका किलोमीटर ये लग ही रहा है, ठीक है, डाउनवर्ड लग रहा है, और ये आपको कैसे लग रहा है आपका एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, तो एंटी क्लॉकवाइज आपका क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, तो प्लस फाइव सिक्सटी माइनस माइनस क्या होगा, देखो क्लॉकवाइज लगेगी सारी, ये आपके ऐसे ऊपर को क्लॉकवाइज लगी, और कितने डिस्टेंस पे लग रही है, 2.1 मीटर्स पर लग रही है, तो वही आपका ये पूरा यूडीएल है। तो देखो into two point one minus one forty six point seven kilometre minus आ गया, तो मैंने कहा था अपवर्ड जाएगा, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ये अपवर्ड चला गया, ठीक है, ऐसे अपवर्ड चला गया। अब देखो ई टू एफ, अब ई टू एफ पे कोई भी लोड नहीं लग रहा, ना ही आपका सॉइल का लग रहा है, ना ही कोई एक्सटर्नल लोड लग रहा है, कोई भी नहीं लग रहा है, तो मतलब सेम होएगा, कांस्टेंट होएगा। तो वही है कि shear force at section through edge F आपका क्या होगा, minus one four six point seven kilometre, तो सेम रहेगा। तो यहाँ पे ऐसे कांस्टेंट आ गया, देखो सेम, ठीक है, ये यहाँ पे मैंने सेवन गलती से लिखा गया, तो one four six point seven kilometre, ठीक है। अब ये ऐसे हो गया, एक बार ये वाले को छोड़ दो, ठीक है, बाद में देखेंगे अभी हम क्या चीज़ है ये। तो one forty six point seven kilometre ये हो गया। अब हम पहुंचते हैं देखो left face of column C two, तो shear force at left face of column C two, देखो यहाँ पे क्या आएगा, तो देखो लेफ्ट टू राइट मूव कर रहे हैं, सारा कुछ करते आ रहे हैं। अब हम यहाँ पे आ गए, तो देखो लेफ्ट फेस हम यहाँ पे सारा कुछ मिलाते हुए यहाँ पे हम कितनी शियर फोर्स है हमारी 146.7, ठीक है, और नेगेटिव में तो वो लिख दिया हमने माइनस वन फोर सिक्स पॉइंट सेवन, ठीक है। अब माइनस में आ गई, देखो अब और क्या यहाँ पे और तो कुछ एक्सटर्नल नहीं लग रहा ना, सिर्फ आपका ये लग रहा है जो आपके अपवर्ड प्रेशर सॉइल की वजह से है, तो ये हमारा क्या है क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज है तो मतलब कि नेगेटिव हो गया, ठीक है। अब देखो डिस्टेंस पे देखो कैसे लग रहा है, देखो डिस्टेंस आपको समझने की जरूरत है, देखो हाफ, देखो अब मैं बताता हूँ आपको डिस्टेंस कैसे लग रहा है। देखो अब आपको ये चीज कैसे समझाऊंगा मैं, देखो ये पूरा 2.3 है, ठीक है, मैंने कहा था ये पूरा 2.3 है, हमने कहा इसका हाफ, तो देखो 2.3 का हाफ करोगे तो आप यहाँ पे सेंटर पर आ जाओगे, ठीक है, जहाँ पे हमारे पॉइंट लग रहा है सेंटर में लग रहा है, ठीक है। अब हम कह रहे हैं कि हम तो यहाँ खड़े हैं, इस पॉइंट पर खड़े हैं, ठीक है, थोड़ा सा इस तरफ लेके आता हूँ मैं। देखो मैं कह रहा हूँ कि हम इस पॉइंट पे खड़े हैं, ठीक है, अब आप इस पॉइंट पर तक आ गए, ठीक है, अब इसका भी हाफ करोगे तो मतलब ये minus three eighty by two करोगे तो आप इस पॉइंट पे पहुंच जाओगे ना, अगर आप थ्री एट्टी पूरा है इसका हाफ कर दोगे तो इतना सा डिस्टेंस आप इस पे आ गए, ठीक है। अगर आपने पूरा माइनस कर दिया तो आप इस पॉइंट पे खड़े हो जाओगे, ठीक है, ये वाला डिस्टेंस निकल आएगा, ठीक है, इस पॉइंट पे खड़े होगे ये वाला डिस्टेंस निकल आएगा, ये पूरा था इसका हमने इतना हाफ कर लिया, इतना ये इसका हाफ कर लिया, इसका ऐसे माइनस कर दिया, तो मतलब कि आपका एफ से लेके left face of column C two तक आपका पूरा ही डिस्टेंस निकला है, ठीक है। वही मैंने करा, बस हाफ मैंने यहाँ पे कॉमन ले लिया, ठीक है, हाफ मैंने कॉमन ले लिया तो वही मैंने यहाँ पे करा, देखो हाफ 2.3 माइनस 0.3 है, ठीक है, उससे आपको सॉल्व करके देखो यहाँ पे कितना आएगा, minus four six nine point seven kilometre, ठीक है, माइनस है तो ऊपर को जाएगा, देखो ऐसे ऊपर को चला गया four six nine point seven kilometre. इसमें आपको प्लस माइनस नहीं दिखाने होते, ठीक है, इससे आपका डायग्राम से पता चल जाता है, ऊपर को जा रहा है तो आपके माइनस में आ रहा है, तो four six nine point seven kilometre आपका ये चीज आ गई है, ठीक है, ये चीज आ गई। अब देखो सिर्फ क्या रह गया, अब राइट फेस ऑफ सी टू, तो राइट फेस ऑफ सी टू अब यहाँ खड़े हैं, ठीक है। अब सारा हम लेफ्ट टू राइट कह रहे हैं, तो लेफ्ट टू राइट में अब कंटिन्यूएशन रखना, ये नहीं कि आप राइट से लेफ्ट में आ जाओ एकदम, आओगे फिर भी सेम ही पड़ेगा, कोई ब-, फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन लेफ्ट टू राइट ही रखना ताकि आपका एक वो रिदम सा बना रहे, ठीक है। अब लेफ्ट टू राइट में रहेंगे तो देखो क्या आएगा, अब इस पॉइंट तक का तो आपको पता ही है, देखो क्या है minus four six nine point seven, तो वही मैंने यहाँ पे लिख दिया, देखो minus four six nine point seven ये मैंने ऐसे लिख दिया। अब देखो माइनस, तो देखो अब राइट फेस पे खड़े हैं, ठीक है, यहाँ तक का हमें पता, तो अब इतना ही रह गया ना, सिर्फ इतना रह गया, ठीक है। अब ये हमारा कैसे लग रहा है, क्लॉकवाइज लग रहा है, तो मतलब नेगेटिव, और कितना डिस्टेंस है आपका 380, तो पॉइंट थ्री एट मीटर हो गया, तो three three six point five into zero point three eight, ठीक है, 3.8। अब देखो प्लस नाइन ट्वेंटी कैसे है, अब ये पॉइंट लोड भी तो लग ही रहा है ना कॉलम का, हम खड़े हैं यहाँ पे, पहले हम इधर खड़े थे, ठीक है, और लेफ्ट टू राइट मूव कर रहे थे, देखो तभी मैं बोल रहा था left to right left to right क्यों बोल रहा था, देखो लेफ्ट टू राइट कर रहे थे तब तो ये आया नहीं, ठीक है। अब हम यहाँ पे आ गए तो लेफ्ट टू राइट में अब 920 आ जाएगा, और ये कैसे लगेगा देखो, अब ऐसे को लगेगा, एंटी क्लॉकवाइज लगेगा, ठीक है, जैसे इस तरफ लगा था वैसे इस तरफ लगेगा, ठीक है। अब एंटी क्लॉकवाइज तो प्लस नाइन ट्वेंटी, तो यहाँ से आपका आ गया 323 किलो न्यूटन, ठीक है। शियर फोर्स डायग्राम देखो मैंने आपको तकरीबन 10 मिनट में पूरा समझा दिया, ठीक है। अब देखो बस पॉजिटिव है, यहाँ पे पॉजिटिव है मतलब कि डाउनवर्ड जाएगा, तो पॉजिटिव आपका डाउनवर्ड है, तो आपका यहाँ पे 323 किलो न्यूटन यहाँ पे डाउनवर्ड आ गया, और यहाँ पे मैंने कहा था जीरो ही हो जाएगा, तो एंड्स पे आपका जीरो होता तो यहाँ पे आप जीरो पे आ गए, ठीक है। ये आपका पूरा शियर फोर्स डायग्राम का मैंने पूरा आपको अच्छे से समझा दिया। तो देखो अब आता हमारा let the point of zero shear force be at a distance x from right face of column C one. तो देखो जो सबसे इंपॉर्टेंट था ना समझने वाला वो वही था कि शियर फोर्स कैसे हम सारे पॉइंट्स के निकालते हैं, ठीक है। इसके बाद तो सारा सिंपल सिंपल है, कोई बड़े कैलकुलेशन ही होंगे सिर्फ ज्यादा से ज्यादा। देखो अब हम कहते हैं कि हमें शियर फोर्स का निकालना है, ठीक है, डिस्टेंस निकालना है जहाँ पे हमारी जीरो शियर फोर्स है, ठीक है। जीरो शियर फोर्स मतलब ये वाला डिस्टेंस एक तरह का हो गया, अगर आप देखोगे एस एफ डी डायग्राम में तो ठीक है, अब हमें ये डिस्टेंस निकालना है, मतलब कि हमने कहा कि right face of C two से निकालना है, यहाँ से निकालना है कि ये कितना डिस्टेंस होएगा। तो कैसे होएगा, देखो शियर फोर्स ये वाली हो जाएगी, ठीक है। अब देखो ये माइनस, ठीक है, ये देखो हम यहाँ पे खड़े हैं, ठीक है, हम यहाँ पे खड़े तो माइनस में हो जाएगी, ठीक है, ये हमारी क्लॉकवाइज लगी, वो हमारी एंटी क्लॉकवाइज तो प्लस में आई थी, ठीक है। तो ये देखो minus three three six point five into x, ठीक है। अब ये यहाँ पे उधर चला जाएगा ये आपका, ठीक है, तो यहाँ से आपका एक्स निकल आएगा, देखो four seventy five point nine divide by three three six point five, इससे आपका एक्स निकला है one point four one four metres, ठीक है, मतलब कि one four one four M M, तो मतलब कि यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से लेके मतलब ये हमने डिस्टेंस निकाला right face of C two से कि यहाँ पे हमारा जीरो शियर फोर्स आ रहा है, और एट अ डिस्टेंस ऑफ अगर हम पूरा प्लस कर देते हैं जीरो पॉइंट टू फाइव, मतलब ये पूरे एंड से आ रहा है, ठीक है, एंड से आपका ये डिस्टेंस आ जाएगा one point six six four from left face of C one, तो लेफ्ट फेस ऑफ सी वन से मतलब कि पूरे आपके बिल्डिंग की प्रॉपर्टी लाइन से, ठीक है। अब ये आपका पूरा शियर फोर्स खत्म हो गया। अब हम आते हैं बेंडिंग मोमेंट पे। तो देखो अब आता है हमारे बेंडिंग मोमेंट। देखो बेंडिंग मोमेंट आपको वैसे बेसिकली सिर्फ दो निकालने होते हैं, एक हॉगिंग और सैगिंग, ठीक है। जहाँ पे हॉग हो रहा है वहां पे सैग हो रहा है। देखो हॉगिंग हमारी सबसे ज्यादा कहाँ पे होगी, जीरो शियर फोर्स पे हमारी हॉगिंग होती है, ठीक है। हमेशा याद रखना ये दो चीजें निकालनी है। अभी मैं बताता हूँ ये hogging bending moment at H G क्यों निकालते हैं। फिर आप दो चीजें याद रखना कि जब भी आपको Strap Beam Footing पर आएगा हॉगिंग आपकी देखो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट आपकी कहाँ आएगी, जीरो शियर फोर्स पर आएगी, ठीक है। जीरो शियर फोर्स और मैक्सिमम जो कि हमारी हॉगिंग में आ जाएगी। और जो हमारी सैगिंग होती है ना, जो हमारे सबसे ज्यादा डाउन होती है, सैग आता है जो हमारा, देखो ऐसे सैग आता है, कर्व बना हुआ है, ऐसे जाके ऐसे कर्व है ये, तो जो हमारा सैग आता है वो कहाँ पे आता है, right face of column C two पर आएगा, ठीक है। याद रखना ये चीजें, ठीक है। हर एक का ना फंडा अलग अलग होता है, कोई कहेगा लोड को आप देखते हो कुछ ऐसे करना, वो सारा आपको ना पजल कर देगा। मेरा बस आप ये चीज मानना ही, जीरो शियर फोर्स पे हमेशा आपकी सबसे ज्यादा हॉग करेगा, ठीक है, हॉगिंग होगी, और सबसे ज्यादा सैगिंग आपकी कहाँ होगी, right face of C two पे होगी, ठीक है। अब ये बेंडिंग मोमेंट एट ई का क्या रोल है वो भी हम बाद में देखते हैं, पहले हम देखते हैं कि ये सारी वैल्यूज कैसे निकलेंगे। देखो hogging bending moment at the point of zero shear force, तो जीरो शियर फोर्स पे हमें निकालनी है, मतलब कि हमें इस पॉइंट पे हमें मैक्सिमम अपने बेंडिंग मोमेंट निकालनी है, मतलब सिर्फ हम मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट कहते हैं, ठीक है। मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट हमें यहाँ पे निकालनी है, तो कैसे निकलेगी, देखो यहाँ पे हमारा पॉइंट लोड लग रहा था 560, ठीक है, मतलब ये कुछ यहाँ पे हमारा ये पॉइंट लोड लग रहा था 560, ठीक है, यहाँ पे हमारा 560 किलो न्यूटन हमारे यहाँ पे पॉइंट लोड लग रहा था, ठीक है। अब देखो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस निकालना है, वो कैसे निकलेगा, देखो आपको पता है जब भी हम बेंडिंग मोमेंट निकाल तो पॉइंट लोड के लिए आपका क्या होगा डब्ल्यू एल, और आपका यूडीएल के लिए होगा W L square by two, ठीक है। अब ये दो चीजें याद रखना है पॉइंट लोड के लिए और ये आपका यूडीएल के लिए, ठीक है। ये चीजें आपको याद होनी चाहिए, ठीक है, ये ऐसे नहीं होनी चाहिए कि आप भूल जाओ। तो देखो अब इसमें क्या करना है, देखो 560 अब हम यहाँ खड़े हैं, ठीक है, 560 में अब क्या आएगा, देखो एक तो ये पूरा डिस्टेंस तो वही मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है, प्लस अब देखो 0.25 का हाफ हो जाएगा, ठीक है। अब हम इस डिस्टेंस पे है ना, तो ये आपका हाफ हो जाएगा, तो ये आपका हाफ में जाएगा। मैंने कहा था हाफ पे, देखो मैंने पहले से ये थंब रूल लगा के चला था वो जो कि आपका अब यूज हो रहा है। तो देखो अब यहाँ पे हमने 560 लगा दिया, तो देखो डिवाइडेड बाय आपने 2 कर दिया, zero point two five by two हो जाएगा। तो ये वाला तो आपको पॉइंट लोड के लिए तो आपका यहाँ पे हो गया, ठीक है। अब माइनस देखो माइनस में आएगा यूडीएल, ठीक है यूडीएल में अब आपका देखो यहाँ पे क्या आएगा माइनस आपको पता ही वही है कि एंटी क्लॉकवाइज हो गया क्लॉकवाइज वो अब आपको सब पता है, ठीक है। तो देखो minus three three six point five और आपको डिस्टेंस देखना है। डिस्टेंस आपका देखो यहाँ से पूरा लेफ़्ट टू राइट कहा था मैंने। लेफ़्ट टू राइट जाना सारा तो देखो लेफ़्ट टू राइट गया तो पूरा डिस्टेंस प्लस होएगा तो वन पॉइंट फोर वन फोर ठीक है plus zero point two five metres ठीक है, आपका ये पूरा प्लस होएगा एल स्क्वायर हो जाएगा डिवाइडेड बाई टू तो यहाँ पे मैंने हाफ़ यहाँ पे लगाया हो तो आपका क्या आ जाएगा three nine six kilometre metre ठीक है, आपके बेंडिंग मोमेंट पूरे आ गए, ठीक है। अब हम ये वाला एक बार छोड़ते हैं नेक्स्ट पे आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे अगर हम आते हैं तो देखो second bending moment right face of column C two ठीक है। अब कॉलम सी टू तो पर आ जाते हैं, देखो कॉलम सी टू पर आ गए, हम यहाँ पे आ गए, ठीक है, इस पॉइंट पे हम खड़े हो गए। मैं कहता हूँ कि आप देखो कैसे लो, इस तरफ़ को ले लो, राइट से ले लो अब। अब मैं कह रहा हूँ कि आप राइट से ले लो, लेफ़्ट से मत लो, राइट से ले लो, क्योंकि हमने सारे बेंडिंग मोमेंट्स नहीं निकाल रहे। तो देखो यहाँ पे तो मैंने कहा था कि लेफ़्ट टू राइट जाना, अब यहाँ पे राइट टू लेफ़्ट हो जाओ एक तरह का, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक बार खड़े हैं, इसका डिस्टेंस क्या हो जाएगा, देखो आपका डिस्टेंस क्या आएगा, हम right face of C two पे खड़े हैं, ठीक है, right face of C two पे खड़े हैं, देखो ये वाला डिस्टेंस है, तो वही वाली चीज हो गई। देखो 2.3 का हाफ़ करोगे तो देखो आप यहाँ पे खड़े हो जाओगे, 0.38 का आप हाफ़ करोगे तो आप यहाँ पे इतना डिस्टेंस आएगा, तो इतने में से इतना माइनस करोगे तो आप इस पॉइंट पे खड़े हो जाओगे, ठीक है। अब इस पॉइंट के आपका पूरा ये वाला डिस्टेंस मिल गया, तो ये वाला आपको पूरा डिस्टेंस मिल गया, तो वही मैंने यहाँ पे लिखा, देखो three three six point five into में देखो हाफ़ मैंने बस कॉमन ले लिया, तो देखो two point three minus zero point three eight, half हमारा ये पूरा स्क्वायर में है, ठीक है, ये हमारा पूरा पहले डिस्टेंस होएगा, तो मतलब ये पूरा ऐसे स्क्वायर में आएगा, फिर बाहर हाफ़ है, ठीक है, ये एल है हमारा एक तरह का, ये पूरा एल निकलेगा, तो एल स्क्वायर है ना, तो ये डिवाइड बाय टू भी इसमें बीच में ही है, तो मतलब ये फोर हो जाएगा, ठीक है, तो फोर हो जाएगा। देखो ये आपको पूरा डिस्टेंस निकल गया, इंटू में हाफ़ कर दो plus one five five kilonewton metre आ गया, तो one five five kilonewton metre आपका यहाँ पे पूरा आपका सेकंड बेंडिंग मोमेंट आ गया, ठीक है। सिर्फ आपको ये दो चीजें याद रखनी है। अब मैं आता हूँ देखो एच ई पर, ठीक है। अब एच ई पे देखो कैसे निकलेगा, देखो एच ई पे देखो कैसे निकलेगा, देखो 560। अब आपको वही लेना है, लेफ्ट टू राइट जाना है, ठीक है। हम लेफ्ट टू राइट आ रहे हैं, यहाँ से अब राइट से आए थे, ठीक है, तो लेफ्ट टू राइट पे अब जाना है, देखो 560, ठीक है। अब एच ई पे खड़े हैं 560, तो 2.1 हमारा यहाँ पे पूरा, देखो पूरा था, माइनस में आपका क्या होएगा, इतना सा डिस्टेंस आप माइनस कर दो, ये जो इधर रहता तो वो zero point two five divide by two, अब ये आ गया, माइनस आपका ये पूरा डिस्टेंस वही है, तो एल स्क्वायर बाई टू आपका देखो 2.1 आपका ये पूरा डिस्टेंस 2.1 का स्क्वायर इंटू में डब्ल्यू आपका क्या आएगा थ्री सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है। अब यहाँ से आपका three sixty four kilometre metre आ गया। अब हम ये क्यों निकालते हैं ये अब आपको आगे पता चलेगा। पहले तो हम निकालेंगे पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर, उसके बाद बताता हूँ आपको ये हॉगिंग बेंडिंग मोमेंट एच ई हमें क्यों निकालना है। देखो अब आता है let the point of contraflexure lie at a distance L M from G, ठीक है। हम हम कहते हैं देखो पहले तो हमने कहा था लेफ्ट फेस से राइट पे आना है, ठीक है। लेफ्ट फेस से हम राइट पे आए तो हमने ऐसे डिस्टेंस निकाल लिया, ये वाला एक्स जो कि हमारा क्या था, no shear force, zero shear force थी जहाँ पे। अब हम कह रहे हैं कि जहाँ पे हमारा कॉन्ट्राफ्लेक्चर हो रहा है, जहाँ पे हमारी बेंडिंग मोमेंट जीरो होएगी, वहाँ पे हमारा ये देखो राइट से लेना है, ठीक है। राइट से लेना है तो आपको सारा फॉर्मूला पता ही है, सिंपल देखो three three six point five W L square हो जाएगा, देखो W L square by two हो जाएगा ना, तो देखो एल एम का स्क्वायर माइनस नाइन ट्वेंटी, ठीक है, माइनस नाइन ट्वेंटी ये इन टू में है, यहाँ पे मेरे से माइनस हो गया, ये नाइन ट्वेंटी इंटू में, ठीक है, नाइन ट्वेंटी इंटू में आपका यहाँ पे डिस्टेंस क्या आएगा ये पूरा, ठीक है, देखो two L M L M minus two point three का पूरा हाफ, ठीक है, तो टू पॉइंट थ्री का हाफ आ जाएगा, ठीक है। अब आप खड़े हैं, ठीक है, तो आपके यहाँ से आ जाएगा L M equal to one point six five metre, तो यहाँ पे वन पॉइंट सिक्स फाइव मीटर आपका ये पूरा आ जाएगा, ठीक है, ये तो आपको पता है, देखो सेम है, ठीक है। अब देखो अब मेन जो चीज आती है ना वो किस पे आती है, देखो effective depth of strap beam पे, ठीक है, ये थोड़ा सा समझने वाला कंसेप्ट होगा, ठीक है। देखो स्टेप सेवन आता है, ठीक है, ये सारा आपका हो गया, शेयर फोर्स डायग्राम भी आपका डन हो गया, शेयर फोर्स डायग्राम भी डन हो गया, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम भी आपका डन हो गया। तकरीबन आपके कितने लगे होंगे, दस से पंद्रह मिनट लगे होंगे, ठीक है। दोनों चीजें होगी, इसमें कोई भी मैटर नहीं करता आपका वर्किंग स्टेट मेथड है, वर्किंग स्ट्रेस मेथड है या फिर लिमिट स्टेट मेथड है, ठीक है। तो ये दोनों का इसमें कोई रोल नहीं है, आपका ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट था। देखो अब आता है हमारा step seven, effective depth of strap beam. तो देखो सबसे पहले आपको पता है रूल क्या होता है, देखो जहां पे हमारी shear force sorry bending moment सबसे ज्यादा होती है, ठीक है, बेंडिंग मोमेंट हमारी जहाँ पे हमारी मैक्सिमम होती है वहां पे हमें निकालनी होती है अपनी इफेक्टिव डेप्थ, ठीक है, उसको कंपेयर करते हुए लेना होता है। लेकिन यहाँ पे वो रोल नहीं है। देखो ये जो लिखा हुआ है ना ये तो आप पढ़ सकते हो पॉज करके वीडियो को, ये आपके लिए लिखा हुआ है, आप एग्जाम में कैसे लिखोगे, ठीक है। मैंने समझाने में देखो क्या है कि हम तो कहते हैं कि जहाँ पे बेंडिंग मोमेंट मैक्स है, तो बेंडिंग मोमेंट हमारी यहाँ पे मैक्सिमम कितनी आई थी आपको पता है, देखो सबसे ज्यादा आई थी हमारी जीरो शेयर फोर्स पे, ठीक है। तो जीरो शेयर फोर्स पे हमारी three ninety six kilometre metre आई थी, जो कि हमारा पॉइंट था वन फोर वन फोर, ठीक है। तो यहाँ पे था पूरा, इसको इसको प्लस करते हो तो आपको क्या बनता था वन सिक्स सिक्स फोर मीटर्स पे, ठीक है। तो ये ऐसे हो गया, तो मतलब कि हमारा देखो इससे तो अंदर ही था, ठीक है, फुटिंग के अंदर ही था वो पॉइंट जहां पे हमारी मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट, मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट देखो मतलब मैक्सिमम मोमेंट जो हमारी फुटिंग का साइज है वो टू वन डबल जीरो था और यहाँ पे हमारा वन सिक्स सिक्स फोर आया, तो मतलब कि फुटिंग के अंदर ही आ रही है हमारी मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट है, ये चीज आ गई। अब देखो अब जब आप यहाँ पे ये चीज देखते हो ना तो यहाँ पे क्या होता है, देखो कॉलम की वजह से भी यहाँ पे देखो आप देख सकते हैं कि footing slab lies below the beam and contributes toward resisting compression. ये फुटिंग की वजह से और कॉलम की वजह से ना टी बीम एक्ट करता है, क्योंकि इसमें कंप्रेशन के लिए रेजिस्टेंस आ जाती है, ठीक है, कंप्रेशन के लिए रेजिस्टेंस आ सकती है, तो मतलब इसका मतलब टी बीम बन जाता है, ये act as a T beam करता है। यहाँ पे आपका ये पूरा टी बीम एक्ट करता है, ठीक है। ऊपर मैंने जानबूझ के दिखाया तो आपको आपको पता हो कि यहाँ पे हमारा बीम आता है, ठीक है, एंड तक आता है, ये भी डिस्टेंस पूरा यहाँ तक है, तो देखो यहाँ से कनेक्ट हो जाता है, ठीक है, कॉलम के साथ। तो यहाँ पे हमारा बीम आता है, तो ये as a T beam act करता है। देखो hence this section may not be critical for determining the depth of beam. तो हम कहते हैं कि ये क्रिटिकल नहीं है, मतलब कि सही सेक्शन नहीं है जो कि हमें डेप्थ देगा बीम का, ठीक है। तो हम कहते हैं कि जस्ट राइट में, जस्ट हमारी जो एज ई पे नहीं होता, यहाँ पे जो मैंने कहा था यहाँ पे फुटिंग नहीं होती, तो हम कहते हैं इस पॉइंट पे हम ले सकते हैं, ठीक है, इस पॉइंट पे हम ले सकते हैं। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे निकाला था कि हमारी bending moment at H E, तो ये बस इसी का रोल था कि थ्री सिक्सटी फोर किलोमीटर क्यों आएगी, क्योंकि इसको देखते हुए हम अपनी डेप्थ निकालेंगे Strap Beam की, बस यही इसका रोल था, ठीक है। यहाँ पे हम कोई कोई पता क्या करवाता है, कोई बेंडिंग मोमेंट सिर्फ हॉगिंग और सेगिंग कराता है। जब आप इस टाइम पे आते हो, मतलब यहाँ पे डेप्थ निकालनी होती है, तो आपको कोई ये फाइंड करवाता है। मैं कहता हूँ यार आपकी एक बनी हुई है, एक रिदम बनी हुई है, तो आप उसी में रहो। तो मैंने यहीं पे आपको ये निकलवा दिया था बेंडिंग मोमेंट एट एच ई। तो यहाँ पे वही मैंने लिखा है, दे, देखो at a section just on right of H G the footing slab is not available and the beam act as simple rectangular beam. तो यहाँ पे सिंपल रेक्टेंगुलर बीम एक्ट करेगा, hence depth of beam is calculated for bending moment 364 kilometre at this section. तो ई पे हमारी कितनी थी यहाँ पे आपको पता है 364 किलोमीटर मीटर। तो इस पे देखते हुए हम अपना effective depth of strap beam निकालेंगे।
तो देखो अब आता हमारी इफेक्टिव डेप्थ, ये आपको फॉर्मूला पता है, वर्किंग स्ट्रेस मेथड से हम दोबारा से आ जाते हैं। देखो D equal to under root M divide by R into B. तो आपको पता है लिमिट स्टेट मेथड से क्या फॉर्मूला होता है, आप उनको भी यूज करके निकाल सकते हैं, लेकिन मुझे इजी रहता है वर्किंग स्ट्रेस मेथड। तो यहाँ पे आपने मूवमेंट डाली, देखो sixty four into ten to six, R आपको पता है जीरो पॉइंट एट सेवन फोर, और यहाँ पे बी थाउजेंड नहीं आएगा, याद रखना जब आप Strap Beam में आते हो तो बी की यहाँ पे विड्थ हो जाएगी आपकी Strap Beam की। तो Strap Beam की हमने विड्थ यहाँ पे क्या ली थी, थ्री एटी ली थी। अगर आपको याद नहीं है पार्ट वन में लिया था, तो मैं फिर भी एक बार दिखा देता हूँ। तो देखो आप देख सकते हो let the width of the strap beam three eighty M M. तो हमने पार्ट वन में देखा था, अगर आपने नहीं देखा, वैसे आपने पार्ट वन देखा ही होगा तभी आप ये पार्ट देख रहे हो यहाँ तक। तो देखो अब आपने डी सॉरी यहाँ पे बी आपने डाला थ्री एटी, तो यहाँ पे आपका इफेक्टिव डेप्थ क्या निकले one zero four seven M M. ठीक है, अब देखो मैंने कहा कि assuming twenty mm dia bars placed in two layers, ठीक है, two layers and clear cover fifty M. तो देखो दो लेयर्स में मैंने कह दिया कि मैं सरिया डालूंगा, कैसे दो लेयर्स में, कैसे, जैसे Strap Beam है हमारा, ये ऐसे बीम का मैंने क्रॉस सेक्शन दिखाया, ठीक है। अब मैं कहूंगा कि यहाँ पे एक ऐसे लेयर में आ जाएगा, एक ऐसे, एक ऐसे, ठीक है, ये ऐसे आ गए जितने भी होंगे। अब एक लेयर और होएगी, ठीक है, एक लेयर और होएगी, समझ रहे हो ना मेरी बात को। देखो दो लेयर होगी, ठीक है, दो लेयर मैंने तभी कहा, आपकी मर्जी, आप वन लेयर में भी कर सकते थे, आप कह सकते थे कि सर हमने ये नहीं लेना, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। मैं करवा रहा हूँ ऐसा चीज जिसमें आपको ये कि सबसे वर्स्ट करवा दिया, कि मतलब कि यार सबसे खराब क्वेश्चन करवा दिया। अब इसके बाद जो भी क्वेश्चन आपके पास Strap Beam Footing आएगा ना, आपके लिए सब ईजी लगेगा, ठीक है। अगर आपने कोई बुक्स में पढ़ रहे हो कि यार प्लेस इन टू लेयर्स हो रहा है तो कैसे लेयर्स हो रहा है, तो ये भी मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया। अगर आप ये बुक में देख रहे हो कि मैंने बुक से उठाया है, तो देखो अब इसमें क्या आ जाएगा, देखो इफेक्ट ओवरऑल डेप्थ क्या आ जाएगी, देखो ओवरऑल डेप्थ हमारी यहाँ पे डी, अब देखो क्या आएगी, इफेक्टिव डेप्थ तो हमारी सिर्फ यहाँ तक होती है, ठीक है, इफेक्टिव तो हमारी यहाँ पे यहाँ तक होती है, सॉरी यहाँ से लेके यहाँ तक हमारी इफेक्टिव डेप्थ होती है, ठीक है। अब इसमें ये वाला सरिया भी प्लस हो जाएगा, देखो कैसे हो, देखो one zero four seven plus fifty plus twenty plus twenty by two, ठीक है, तो ये हमारी ओवरऑल डेप्थ हो जाएगी पूरी, यहाँ से हमारी ये ओवरऑल डेप्थ हमारी हो जाएगी यहाँ तक है। ये देखो एक सरिया पूरा ये जो कि हमने कहा कि अज्यूमिंग ट्वेंटी एम डाया बार, तो ये हमारा पूरा ट्वेंटी एम आ जाएगा, ठीक है। और इसके साथ में लगता हुआ तो देखो हाफ तक तो ये होता ही है, तो ट्वेंटी बाई टू आ जाएगा, प्लस हमारा जो हमारा क्लियर कवर है हमारा यहाँ पे सीमेंट का जो होता है हमारा, तो ये हमारा फिफ्टी आया। तो यहाँ से आपकी ओवरऑल डेप्थ क्या होगी one one two seven M M, तो यहाँ से आपका अप्रॉक्स हमने कर दिया one one three zero M M. तो यहाँ पे अवेलेबल इफेक्टिव डेप्थ सब कुछ माइनस कर दो तो one zero five zero M M आपकी इफेक्टिव डेप्थ आ जाएगी, ठीक है। अब आपको ये चीज नहीं करनी तो आप सिंपल यहाँ पे अप्रॉक्स कर सकते हो वन जीरो फाइव जीरो, तो आपका ये सारा अप्रोक्सीमेशन से सेम ही आता है, कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। अगर आपको टू लेयर्स भी नहीं लेनी थी कोई दिक्कत नहीं होती, ठीक है। अब आपकी इफेक्टिव डेप्थ आ गई, सब कुछ आ गया। अब हम सीधा निकालते हैं रेनफोर्समेंट। तो देखो अब आता है हमारा step eight, provision of reinforcement in strap beam, ठीक है। देखो Strap Beam पे आपको सिर्फ याद रखना, मैंने कहा था कि आपको बेंडिंग मोमेंट हम सिर्फ किसी निकालते हैं, मैक्सिमम हॉगिंग की और मैक्सिमम सैगिंग की, ठीक है। तो मैक्सिमम हॉगिंग और सैगिंग निकालते हैं, एच जी पे तो सिर्फ हम बताते हैं कि डेप्थ निकालने के लिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम ये करेंगे, पहले हॉगिंग की निकालेंगे फिर हमारा सैगिंग होगा। देखो अब since the beam act as a T beam, जब बेंडिंग हमारी मैक्सिमम कहाँ पे आती है three nine six kilometre metre, जो, जो कि हमारी जीरो शेयर फोर्स पर थी, जो कि हमारा टी बीम भी एक्ट करा रही है, टी बीम एक्ट कर रहा है तो therefore adopt lever arm zero point nine T, ठीक है। तो जीरो आप, आप लीवर आर्म उसको अडॉप्ट कर सकते हो, जो जिसका कि फॉर्मूला आपका होता है जीरो पॉइंट नाइन डी, ये आपको पता है सारे कोड्स में। देखो एरिया ऑफ स्टील यहाँ पे आपको पता है, मैंने बताया हुआ पहले से फॉर्मूला। देखो M divide by sigma S T इंटू में ये हमारा क्या है प्रिंसिपल शियर स्ट्रेस जो कि हमारा किसके लिए होता है स्टील रिइंफोर्समेंट के लिए, इंटू में लीवर आर्म का जो कि हमारा फॉर्मूला हो गया। वैसे यहाँ पे क्या होता है हमारा आर इंटू आर इंटू यहाँ पे हमारा क्या होता है डी हो जाता है, ठीक है। बस वही हमारा यहाँ पे फर्क पड़ गया, लीवर आर्म आ गया तो जीरो पॉइंट नाइन डी आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से आपका फॉर्मूला में वैल्यूज पुट कर दी तो three nine six into ten to six divide by one forty आपका ये था into zero point nine into one zero five जो कि हमने इफेक्टिव डेप्थ निकाली थी। तो यहाँ से आपका एरिया ऑफ स्टील कितना आ गया देखो two nine nine three M M square, ठीक है, ये वो आपका एरिया ऑफ स्टील आ गया, ठीक है। अब इसका भी चेक लगाना होता है, ठीक है, चेक कैसे मिनिमम रिइंफोर्समेंट, तो इसका फॉर्मूला आपको दिखा देता है एक बार, आपका I S four five six में ही है। तो देखो आप देख सकते हैं पेज नंबर 46 पर क्लॉज नंबर हमारा क्या है 26.5 पे देख सकते हैं आप टेंशन इन्फोर्समेंट। तो यहाँ पे मिनिमम इन्फोर्समेंट यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो मिनिमम इन्फोर्समेंट अगर आप देखो तो A S divide by B D equal to zero point eight five divide by F Y. तो मैंने यहाँ पे क्या ए एस यहाँ पे रखा था zero point eight five into B into D divide by F Y हमारा यहाँ पे, ठीक है। अब आप सोच रहे हो मैं बहुत जल्दी जल्दी क्यों बोलता हूँ, जल्दी जल्दी मैं इसलिए बोलता हूँ क्योंकि कम टाइम में ज्यादा समझा पाऊँ, ठीक है। मुझे भी पता है थोड़ा सा शायद किसी किसी के लिए होता है कि यार वो ध्यान नहीं ले पाता या फिर सुन नहीं पाता, पर यही है कि अगर मैं जल्दी जल्दी नहीं बोलूंगा तो आपकी वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो देखो मिनिमम इन्फोर्समेंट आपने ये सारी वैल्यूज डाली, तो बी आपको मैंने कहा था 380 डालना है, यहाँ पे कोई भी थाउजेंड में डालना तो three eighty into one zero five zero divide by F Y. देखो अब 250, देखो अब आपको कहेगा कि आप 250 भी ले सकते हो, 415 भी ले सकते हो, ठीक है, 500 भी ले सकते हो, ठीक है। मैं प्रेफर करूंगा कि आप 250 लो, जब भी आप लिमिट स्टेट मेथड से भी कर रहे हो तो 250 लेना। तो अब इसको सारा कुछ सॉल्व करके आपके क्या आएगा मिनिमम रिइंफोर्समेंट 1357 एम एम स्क्वायर, मतलब कि जो हमारी वैसे आई थी वो मिनिमम रिइंफोर्समेंट से ज्यादा है, तो हेंस ओके, ठीक है, हेंस ओके है, तो हम इसको प्रोवाइड करवा देते हैं। तो देखो यूजिंग ट्वेंटी एम डाया बार, तो एरिया वन बार क्या है यहाँ पे three one four M square, कैसे आते हैं देखो पाई बाय फोर इंटू में डाया का स्क्वायर, ठीक है, उससे आपका three one four M square आता है। नंबर ऑफ बार्स रिक्वायर्ड आता है, ठीक है, इसमें आप याद रखना Strap Beam में हमेशा नंबर ऑफ बार्स निकालोगे आप, तो नंबर ऑफ बार्स रिक्वायर्ड क्या आएगा area of total, total area of steel divide by area of one bar. तो देखो two nine three by three one four, तो नाइन पॉइंट फाइव थ्री आ रहा है, तो जिसको भी हम अप्रॉक्स कर देंगे टेन नोज, क्योंकि आपको पता है कि नंबर जब आप नंबर ऑफ बार्स है तो नाइन पॉइंट फाइव थ्री कैसे डाल दोगे, तो दस बार्स हम यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है। अब देखो provide ten nos of twenty M dia bars in two tiers of five bars each under maximum hogging movement. देखो मैंने कहा था कि आपको दो टायर्स में हम डालेंगे, तो दो टायर्स में हम डालेंगे तो फाइव ऊपर, ठीक है, फाइव नीचे, ठीक है। अगर आप एक टायर में डाल दो तो कोई बात नहीं, आप दस ऐसे डाल देते हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। बस डिजाइन ही करना, आप डिजाइन एक बार ऐसे करते हो प्रैक्टिकली ना प्रैक्टिकली वो बात की बात होती है, ठीक है। तो आपने सारी अजम्पशन से निकालते हो तो इसमें जरूरी नहीं कि सारा प्रैक्टिकली भी हो। तो देखो प्रोवाइड टेन हाउस आपका ये सारा हो गया। लास्ट में दिखाऊंगा मैं आपको पार्ट थ्री में जो हमारी रिइंफोर्समेंट डिटेल्स बनेगी स्टेप इलेवन। देखो चेक फॉर डेवलपमेंट लेंथ होती है, ठीक है। चेक फॉर डेवलपमेंट लेंथ के लिए हमें पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर पे हमें वो निकालनी होती है जो कि हमारी शियर फोर्स होती है, ठीक है। पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर में मूवमेंट जीरो होती है लेकिन शियर फोर्स मैक्सिमम हो जाती है, ठीक है। तो शियर फोर्स निकालनी आपको, मैक्सिमम नहीं होती लेकिन होती है, ठीक है। शियर फोर्स कुछ ना कुछ होगी। तो V equal to minus nine twenty plus three six into one point six five, ठीक है। अब मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको ये कैसे आया।
देखो अगर आप इसमें देखोगे तो आप यहाँ पे खड़े हो, ठीक है, यहाँ पे आप खड़े हो तो आपको निकालना है शीयर फोर्स। देखो शीयर फोर्स कैसे निकलेगा, देखो पहले तो आप लोड का ले लो, देखो राइट से आप लेफ्ट में आना, ठीक है, राइट से लेफ्ट में आओगे तो देखो ये आपका सारा अपवर्ड जा रहा है, जो कि आपका कैसे जाएगा, ये एंटी क्लॉकवाइज जाएगा, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, और आपका ये लोड लग रहा है 920, ठीक है, 920 कॉलम का, तो ये ऐसे आएगा आपका क्लॉकवाइज, तो ये नेगेटिव हो जाता है। देखो वही आपका देखो minus nine twenty into three three six point five into one point six five, one point six five हमने क्यों करा कि पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर का डिस्टेंस था, ये आपको यहाँ पे मेंशन करा हुआ ना मैंने, तो यहाँ से आपका शीयर फोर्स क्या निकला थ्री सिक्स फाइव किलोन्यूटन। अब हम देखते हैं इसका डेवलपमेंट लेंथ का फॉर्मूला क्या लगता है यहाँ पे। तो देखो डेवलपमेंट लेंथ का यहाँ पे फॉर्मूला लगता है, देखो M one by V plus L naught should be greater than और इक्वल टू एल डी, जो कि हमारे यहाँ पे डेवलपमेंट लेंथ। तो चेक फॉर डेवलपमेंट लेंथ तो हम कर रहे हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फॉर्मूला कहाँ पे आएगा, twenty six point two point three point three पे, page number forty four I S four five six का। देखो M one by V plus L naught, ठीक है, यहाँ पे क्या लिखा है देखो shall be limited to a diameter such that L D computed for F D, जो भी हमारा ये है डज नॉट एक्सीड। तो देखो एफ डी एल डी हमारा एक्सीड नहीं करना चाहिए, तो वही मैंने यहाँ पे लिखा हुआ कि मोर देन हमारा ये होना चाहिए, एल डी ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है। M one by V plus L naught, तो एम वन यहाँ पे देखो जो भी हमारा मूवमेंट आती है यहाँ पे जितने भी हम बार्स के लिए निकाले, देखो moment of the resistance of the section assuming all reinforcement at the section, ठीक है, एट सेक्शन होगी, ठीक है। तो एफ डी को हमारा वो हम छोड़ते हैं बाद में, देखो वी हमारे यहाँ पे क्या होगा, shear force at the section हो जाएगा, जो कि हमने निकाल लिया। अब एल नॉट यहाँ पे देखो क्या होता है, देखो to the effective depth of the member और twelve dia whichever is greater, ठीक है। तो ये कहता है कि या तो आपका यहाँ पे देखो क्या होना चाहिए, ट्वेल्व डाया होना चाहिए या फिर डी, जिसमें सिर्फ ग्रेटर होगा वो आप लोगे, ठीक है, एल नॉट. तो यहाँ पे बाकी डायमीटर ही होता है, एल डी का आपको फॉर्मूला पता ही है फिफ्टी एट पॉइंट थ्री डाया, ठीक है। तो अब ये आप क्या करोगे, सारा का वैल्यूज डालोगे और हमारा डेवलपमेंट ऑफ लेंथ का हमारा चेक लग जाएगा। देखो कैसे अब एम वन निकालना, हम कहते हैं let N be the number of twenty M dia bar required the point of contraflexure to satisfy the requirement given by, ठीक है। अब हम कहते हैं कि जो ना मूवमेंट निकालना है ना यहाँ पे मूवमेंट, तो हम कहते हैं कि एन मूवमेंट निकाल देते हैं, ठीक है, एन बार्स निकाल देते हैं। एन बार्स हम कहते हैं कि उससे हमारा सेटिस्फाई हो जाएगा, ठीक है। हम बार्स यहाँ पे लेके नहीं चल रहे, हम कहते हैं ना ही पांच डाले हमने, ना ही दस डाले, हम कहते हैं कुछ भी नहीं हमने डाले, तो हम इससे ही निकाल लेते हैं, ठीक है। अब अगर ये सेटिस्फाई हो गया तो यहाँ से एन आपका आराम से निकल जाएगा, क्योंकि हम इसको सेटिस्फाई करके चलेंगे। देखो यहाँ पे मूवमेंट हमने डाल दी, देखो area of steel into sigma S T into J into D, ठीक है, वही मैंने आपको यहाँ पे बताया था, वहां पे पहले मैंने आपको आर बता दिया, यहाँ पे जे था, ठीक है। अब आपको पता ही है क्या होता है, देखो एरिया ऑफ स्टील का आपको फॉर्मूला पता है क्या होता है, देखो moment divided by sigma S T into में जे इंटू में डी, ठीक है। बस मैंने यहाँ पे मूवमेंट रख लिया, ये सारा इधर लिखा। अब एरिया ऑफ स्टील देखो N into three one four, three one four इसलिए क्यों ट्वेंटी एम डाया बार्स है, ठीक है। तो कितने नंबर ऑफ बार्स लगेंगे वही हमें निकालना है, इंटू वन फोर्टी, जे हमारा जीरो पॉइंट एट सिक्स फाइव है, इंटू वन जीरो फाइव जीरो आपकी डेप्थ आ गई, ठीक है, इफेक्टिव डेप्थ, ठीक है। आपका ये पूरा फॉर्मूला निकल आएगा। उसके बाद शीयर फोर्स अभी आपने निकाला three six five into ten to three newton, sorry newton. अब देखो एल नॉट भी आपने निकाल लिया ट्वेल्व डाया और डी विच इज ग्रेटर, तो ट्वेल्व डाया पे आप करोगे टू फोर्टी आता है और डी आपकी क्या है वन जीरो फाइव जीरो, तो वन जीरो फाइव जीरो आप यहाँ पे लोगे। और एल डी आपको देखो fifty eight point three dia is equal to fifty eight point three into twenty, आपका क्या आ जाएगा डेवलपमेंट लेंथ आपकी one one six six M M आपकी ये हमारी डेवलपमेंट लेंथ आ गई, ठीक है। सारी वैल्यूज हमने इसमें डाली।
तो आपका यहाँ पे देखो ये बन जाएगा, ठीक है। यहाँ से आपका ये सारी वैल्यूज हमने डाल दी, तो हमने इक्वल टू ले लिया, इक्वल टू करेंगे ना, यहाँ पे इक्वल टू साइन डाला हुआ है, तो इक्वल टू यहाँ से हमारा क्या हो गया, N equal to one point zero six, ठीक है, मतलब कि एन इक्वल टू नोज, ठीक है, वन पॉइंट सिक्स है ना, तो आप वन पॉइंट जीरो सिक्स है तो आप एक ज्यादा ही ले लो, ठीक है, कभी कम मत लेना, ज्यादा लेना। तो एन इक्वल टू टू हो जाएगा, तो दो बार आप डालो, देखो hence out of ten nose, तो दस बार में से ओनली टू नोज और twenty one dia bars are required the point of contra flexure. तो कॉन्ट्रा फ्लेक्चर भी आपको सिर्फ दो बार चाहिए, दो की आपको सेटिस्फाई करेगा आपका डेवलपमेंट लेंथ का, ठीक है। तो डेवलपमेंट लेंथ को सेटिस्फाई करने के लिए आपको दो बार दोगे और कहाँ प्रोवाइड करना है, at the point of contra flexure, ठीक है। ये आपका पूरा मैक्सिमम हॉगिंग के लिए निकल गया। अब हम आते हैं सैगिंग पर। देखो अब आते हैं देखो reinforcement for maximum sagging moment, जो कि हमारी क्या थी one five five newton metre, ठीक है। अब आपके सब कुछ पता है, assuming twenty M M dia bars in one layer. अब हम कह रहे हैं सिर्फ एक लेयर में है, ठीक है। जब हम सैगिंग में आते हैं तो हम कहते हैं यार सैग कर रहे हैं एक लेयर में ले लेते हैं, तो वैसे आप जरूरी नहीं है आप इसमें भी दो लेयर ले सकते हैं या फिर पहले वाले में एक कर सकते हैं, मैं बता चुका हूँ। देखो इन वन लेयर हमने कर दिया तो मतलब कि सिर्फ एक ही माइनस होगा, ट्वेंटी बाई टू होएगा, ठीक है। यहाँ पे माइनस ट्वेंटी और कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। ओवरऑल डेप्थ से हमने इफेक्टिव डेप्थ निकाली वन जीरो सेवन जीरो, ठीक है। वो तो पता ही है कि अगर आप यहाँ पे ट्वेंटी माइनस करते हो वन जीरो फाइव जीरो आ जाता, तो देखो one zero seven zero M M आ गया। तो सेम फॉर्मूला से अगर आप एरिया ऑफ स्टील निकालोगे तो आपको क्या आएगा, area steel one one nine six M M square, ठीक है। एरिया ऑफ स्टील आपका यहाँ पे ऐसे आ जाएगा। और हम देखो चेक करेंगे इसके लिए मिनिमम रिइंफोर्समेंट भी आपको मैं समझा दिया कहाँ से आपका फॉर्मूला आया था। देखो एरिया ऑफ स्टील आप डालोगे यहाँ पे सारी वैल्यूज, तो zero point eight five into B आपका थ्री एटी, डी आपका वन जीरो सेवन जीरो हो जाएगा, डिवाइड बाय एफ आई। तो देखो एफ आई हमारा यहाँ पे क्या आएगा टू फिफ्टी। तो यहाँ से अगर आप निकालोगे तो one three eight two M square, जो कि आपका मोर देन आ गया, जो कि आपको रिइंफोर्समेंट निकाल लिया मैक्सिमम सेकंड पर जो आपने प्रोवाइड करवाया है, ठीक है। तो जो आपने प्रोवाइड कराया है उसकी वजह से हमारा देखो कम आ रहा है, ये ज्यादा आ रहा है one three eight zero. Therefore adopt हम यही कर लेंगे, adopt area of steel one three eight two M square. अगर आपने अप्रॉक्स लेना है पूरा तो वन फोर डबल जीरो भी एम स्क्वायर यहाँ पे ले सकते थे। अप्रोक्सीमेशन सब चलता है, अजम्पशन सब चलते हैं, तो वही हमारे डिजाइन होता है, ठीक है। अब देखो अडॉप्ट हमने एरिया ऑफ स्टील कर दिया one three eight two M square, तो हम ये प्रोवाइड भी करवा देते हैं। तो देखो using twenty M dia bars, तो एरिया वन बार हमारे क्या है थ्री वन फोर एम स्क्वायर, तो नंबर ऑफ बार्स वही है कि total area divide by area one bar, तो one three eight two divide by three one four तो फोर पॉइंट फोर आ गया। तो ज्यादा ले लो एक फोर से तो पांच, तो पांच बार आपको प्रोवाइड करने हैं, ठीक है। मैक्सिमम सैगिंग मोमेंट, तो मैक्सिमम सैगिंग मोमेंट आपकी राइट फेस पे आती है, ठीक है। राइट फेस पे आप निकालें जहाँ पे आपका ऐसे कॉलम है, तो यहाँ पे आपको पांच प्रोवाइड अकेले करने हैं एक ही लेयर में, ठीक है। तो hence provide five nos of twenty M dia bar under maximum sagging moment. तो चेक फॉर डेवलपमेंट है तो आपका सेम रहेगा, वही आपको आ जाएगा। बस इसमें हम क्या कहते हैं, assuming all the five bars are available for contra flexure, ठीक है। अब हम कहते हैं यार एन नहीं लेते, ठीक है। मैंने कहा था आपको सारी चीजें समझाऊंगा। देखो अगर आप इसमें एन भी लेके चलते हैं ना तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन हम कहते हैं इस बार पांच के पांच बार ही हमने कॉन्ट्रा फ्लेक्चर को दे दिए, ठीक है। कॉन्ट्रा फ्लेक्चर भी हमने दे दिए, तो सारी वैल्यूज वही है। यहाँ पे देखो एन की जगह फाइव आ गए, तो फाइव इंटू थ्री वन फोर, तो यहाँ से आपका मूवमेंट निकल आएगा, ठीक है। वी आपको पता है, एल नॉट भी आपको पता है, ज्यादा ही आएगी, ठीक है। डी आएगी तो वन जीरो सेवन जीरो आ गया, और एल डी भी आपको पता है। तो यहाँ सारी आप वैल्यूज डालोगे तो देखो यहाँ पे सारा सॉल्व करोगे तो आपको क्या आएगा वन सिक्स टू सेवन, जो कि greater than one one six M M है, ठीक है। आप देखो इससे पता चलता है कि हैंस सेफ, ठीक है, मतलब कि हमने पांच की पांच बार हमने प्रोवाइड करवा दिया, जिससे कि हमारा ये कॉन्ट्रा फ्लेक्सुरल हमारी डेवलपमेंट लेंथ का चेक सेम आ गया, मतलब सेफ आ गया, ठीक है, सेफ आ गया, उससे आपका ये आपका पूरा रेनफोर्समेंट खत्म हो गया, ठीक है। Strap beam का पूरी रेनफोर्समेंट यहाँ पे खत्म हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे आपको पूरा Design of Strap Beam खत्म हो गया। तो डिजाइन ऑफ अगर मैं बोलूँ तो Strap Beam का Design of Strap Beam आपका यहाँ पे डन हो गया, ठीक है, यहाँ पे आपका खत्म हो गया। अब ये हमारा पार्ट टू यहाँ पे ओवर हो गया। तो हम करेंगे देखो पार्ट थ्री, इसके बाद तो पार्ट थ्री का आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उससे हम यहाँ पे क्या पढ़ेंगे, अपना स्टिरप्स पढ़ेंगे, ठीक है, स्टिरप्स हम यहाँ पे सारा पढ़ेंगे, ठीक है, शियर रिइंफोर्समेंट पढ़ेंगे सारा कुछ, ठीक है। तो पार्ट थ्री का भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।